का सही कंसेप्ट क्या है सही कंसेप्ट यह है कि जब तक PMI तो आप नोटिस किजे यहां पर आपको 1.8 वोल्टेज मिल रहा है यह आन हुआ है बारा कैसा लगा यह वीडियो बदाएगा ज़रूर आदी 1.8 वोल्टेज प्यामाई से चेक कर लो अका प्यामाई का चेक हलो हाई कैसे आप सभी लोग आज आपको मैं एक बहुत अच्छा स्लूसिन देने वाला हूं लगो यार बहुत सारे लोग यह पूछ रहे हैं सवाल करते हैं बहार के सस्क्राइवर्स जो क्लासे जोइननी करते हैं जो यूटूब से ही सीखना चाते हैं और इंदी के और सीखते रहे के लिए वीडियो नहीं बनाया है एक सवाल आया था पास पीएम के साथ म क्यिसा पीम आईा लगी फो जम पर अगर आपको पीएम है और आपको एक PMI लगी है, फॉर जम पर PMI कौन सी, 8952, 8952 मान के चलते हैं, तो how to check perfectly तरीके से, how to check in a perfect way, PMI is good or not, PMI को कैसे हम बताएं कि वो सही है, बहुत सारे लोगों को से इतना ही पता है, कि अगर हमारा PMI BPH बना देता है, जो कि यह secondary supply है, तो हमारा यह IC OK है, पर ऐसा भी नहीं है, सिर्फ BPH बनाने से PM को कभी भी control signal नहीं पहुचते है, PM की requirement है, एक input as a BPH, बहुत देखो धान सा समझना और सुनने की बाली बात है, कि जब तक आप चीजों को समझेंगे और सुनेंगे और सीखेंगे नहीं, तब तक आप उसको practically करनी पाएंगे, और practically करने का मतलब, अगर आपका hand skill नहीं है, तो आप CPU की layer भी समझ लें, तो उसका कोई फ़र्क नहीं परता, आप CPU की layer समझ कर भ पैट तभी जानना चाहिए, जब तक आपका hand skill proper नहीं हो जाए, और पहले इसलिए किसी भी institute को join करो, hand skill बनाने के लिए, तो मैं reason इसलिए बता रहा हूं, क्योंकि बहुत से लोग से यही समझते हैं, कि BPI चाल गया, PMI हो गया, नहीं, ऐसा नहीं है, तोड़ा सा मैं आपको PMI के अंदर, तो आपको सभी को पता है कि PMI switching करती है, switching करती है, switching coil के साथ, जो कि 1 micro henry का होता है, और वो coil जाता है आपके PM के अंदर, और PM के अंदर various capacitor के साथ जाता है, जिसके अंदर जो ground होते है, वो ground पे आपने देखा होगा, गोला सा कुछ लगा होता है, क्यों, वो भी एक pad बहुत important है यहाँ पर, क्योंकि यह pad बग की switching के लिए as a input का काम करता है, बराबर, ठीक है, अब switching होगी, तो अव्यस है कि उसका boot caps भी activate होगा, और आपको 8 और 8 और 4 की supply मिलेगी, पर क्योंकि स्रिप BPH मिल जाए इसको, तो PMI सुना समझेगी कि मैं activate हूँ, क्यों, simple जी और यहाँ से voltage आपको सीधे PM को दे रहेगी, मतला बैटरी लगाने पर, क्योंकि इसके साथ भी आपके कोई MOSFET लगा होगा, अब आपको पता करना यह है, कि वो MOSFET P channel है, N channel है, अंदर IC के अंदर जाकर, IC का data state specification निकाल कर, कि वो P channel के MOSFET हो रहे हैं, N channel के MOSFET हो रहे हैं, व मिली रहा है, चाहे मैं charger लगाँ या भी बैटरी लगाँ, तो charger लगाने से phone activate तो हो जाता है, थोरी देर के लिए, मतलब sign vine आ जाता है, skin आ जाती है, बट बैटरी लगाने से तो होता नहीं है, तो यह concept गलत है, सही concept क्या है, सही concept यह है, कि जब तक PM आई, एक signal नहीं भेजे voltage की supply है, जो कि PM को as a signal चाहिए, कि आप okay हो, तो मैं आगे moment करूँ, अगर आप मुझे जब तक वो नहीं भेजोगे, मैं बको की switching करूँगी, नहीं, मतलब मैं अपने आपको activate नहीं करूँगी, तो दोस्तो, आज का topic के बल से वितना है, how to check your PMI in a perfect way, कैसे check करें PMI को, so PMI को चेक करने का, अगर VPH बन भी रहा है, तो हम यह कह सते हैं, कि IC के अंदर की charging MOSFET है, वो सारे okay है, बड़ हमको यह भी समझना है, क्या वो PM को activate कर रही है, क्या वो उसको signal भेज रही है, तो उसको signal भेजने का काम, system okay करता है, ऐसी बहुत सारी चीज आपको समझना है, यही supply, जो हम दूसरी IC को activate कर रहा है, उसको fault end कहा जाता है, जो कि PM खुद करती है, बाकी सब ISO को भेजने के लिए, और जब तक आप इसको सीखेंगे नहीं, तब तक आप बड़े mobile क्या, छोटे mobile भी नहीं बना पाएंगे, समझ रहा है आप इनी बात को, क्या ठीक है, हम इसको practically कर के दिखाते हैं, आप इस वीडियो को देखेगा, छोटा ही वीडियो है, मैं कैसे चेक करना है इना, क्योंकि यह तो theory हो गया, बात करते है practical, theory तो सभी कर रहे है, हमें कुछ practical, और racer telecom always believe in practical, पूरे देश में, एक मातर racer telecom में कैसा है, जो प्रे देश में एक मातर racer telecom में आप से सी और चालू बोर्ड में आपके MMC निकलवाके लगाएगा, क्योंकि वो daily आपकी hand skill को बनवाता है, क्योंकि वो अपनी पूरे responsibility के साथ आपको पूरे समय देता है, आपको hostel में एक भर मिनिट बैटने का आराम देता नहीं है, फिर, वो ही जानते हैं, जो इसे telecom में वो एक circuit way हो, वो एक solutions हो, जब 10 hand skill, जब 10 notes, जब 10 चीज़े मिल रही हैं, साथ में मलिक सर के साथ आते साथ नएने gifts मिल रहे हैं, रामरा सर से नएने offers मिल रहे हैं, और भी कई चीज़े उनको मिलती जा रही हैं, उसकी अलाबा क्रिकेट मैच, मालब fun activity, हम कभी भी संडे, मं या कैभी वे ऐसे दिन को चुटी नहीं देते हैं, और cricket match भी हम अबने सुबेर की 6 बजे की बैसे, साम की 6 बजे ता जब तक बाड़ा घंटे नहीं पड़ाते तब तक खिल नहीं, वो भी सिभी एक बार, वो भी सबसे आखरी दिन में, दोस्तों, आप हमें लाइब ज़ू को जोईन आप कर रहे हैं, किसी भी, कम फीस के कारण, 20,000, 25,000 में जा रहे हैं, तो प्लीज एक बार Acer Telecom को जरूर करना, किसी की मत सुनना, अपने दिल की सुनना, हमें फेजूम में फोलो कर रहे हो, नहीं कर रहे हैं, तो करो, अपने दिल की सुनना, और एक बार हमें प्लीन पर चलता है और बहुत हाड है और मेरा नाम तो थोड़ा जादे ही फेमस है चालो अब हम एक पैक्टिकल करते हैं कि कैसे हम PMI को चेक करें बढ़ हमें उसके लिए PM का टाटा चाहिए हमने उसके लिए एक डाइग्राम आपके सामने खोलते हैं पहले जैसे फोर जांप पर यह डाइग्राम मैंने लिया है उपो का और प्रेटिकली में किसी भी आईसी में आपको करके दिखाता हूँ यहाँ पर अगर हम बात करेंगे यहाँ पर आप देखे कि आपको दो आईसी यहाँ पर मिल रही है ठीक है और यहाँ पर भी हम उसको जूम कर देते हैं अब सबसे पहले मैं आपको बता दूँ देखेगा यह आपकी PMI है यह आपकी PMI है यह जो कोईल है इस कोईल से इसको इन कैपिसेटर के तुरू बीपेच तो दे ही रहा है बट एक अलग पैड से एक अलग पैड को वो सिस्टम अगर हम ओके भी भेज रहा है जो की होते हैं 1.8 हमें इसे समझना बहुत ज़र ज़री है कि 1.8 आ रहे है कि नहीं आ रहे है क्योंकि एंटिकेटर लाइन है जो कि 2 IC की बीच की सप्लाई होती है हमें उसके लिए एक IC को निकलना पड़ेगा और क्योंकि कोई सेंस लाइन नह मस्ते हैं अगर हम पी एम को ही डारेट पड़ें तो हमें यह चीजे डारेटली पता चल जाएंगी जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे होंगे कि नोटिस कीज़ेगा मैं आपको यह पूरा बहुत अच्छे से स्प्लेइट ऐसे घड़ सकता हूं आपको कभी जरूद नी पड़ेगी दूसरा डियागराम खुलने की और आप पढ़ाने लग जाओगे इसलिए ज़्यादा तर होता है इससे टेलिकॉम में चो स्टूडेंट है वह एक अच्छे स्टूडेंट हो तो आप भी आईए मेरे पास और अपना चरूर भाग अपती लाइफ चेंज कीजिए और मैं करवाऊंगा आपके महनत के बल पर ठीक है कोई स्टूड कर या कोई स्टूड को मोडिफाय करें के नहीं है देखो यार क्या है कि यह आप देख रहों है यह लाइन सिस्टम ओके एस वाइस ओके प्यामाई यह इसको पावर ओन कर रही है पावर ओन होने के बाद फिर यह इसको पावर ओन रिसेट भीज़ेगा सीप्यू उसको बापस एक तो यह इसी तीसरे को और वो रेटरन करें के दूसरी को बता रही है हाँ सब कुछ ओके आप ओके हो जाओ तब जाकि आपका होल्ड बनता है क्या है आज बात होल्ड की नहीं है कैसे बनता है आज वाद है सिस्टम ओके सो यह 77 नंबर का पैड है और यह पीम ए 8953 हम कोई ऐ अगर आप लगे रहने पर इसको चेक करना चाहते हो कि वही पीम लगी है और पीम भी लगी है और अगर कोई टेस्ट पॉइंट मिल गया गल्ती से तो आप DSO से कैसा चेक करोगे और अगर तब भी भी वोल्टेज मल्टी में कभी नहीं दिखाई देगा कि वोल्टेज अप आपको यह वाला वोल्टेज चेक करके दिखा देता हूं नोटिस कीजेगा अब अगर मैं यहां पर चेक करूँ आप देख सकते हैं कि यहां पर मेरे को पूरा क्लीन कर देते हैं देखें आप देख रहे हैं कि मेरे को यहां पर बी बस पर पूरे पाच वोल्टेज मिल रहा है और अगर हमारा सिर्फ बी पी एच बन रहा है तो बी पी एच से में यह नहीं कह सकता है कि मेरा वोल्टेज ओकी है जैसे देखें यहां पर देखें 3.6 बन रहा है तो इसका मतलब यह नहीं कि मेरा वोल्टेज ओकी हमें देखना पड़ेगा इस IC से जो कि system이다 कर नेकल रहा है वो इस IC तक पोहुच रा है कि नहीं पोहुच रा है तो हम इसके 77 नंबर के पैड पर जाना पड़ेगा अब हमें इसका 77 नंबर पैड गिनना पड़ेगा चिके तो मैं आपको 77 नंबर का पैड अभी तो फलाल गिन के ने बता सब्ता क्योंकि वो आपको क्लासिक साना बढ़ेगा अगर आप इसको सीखना चाहते ना तो जो ज़ूर को जोइन करना क्योंकि मैं हैंड इस्किल पर जाता द्यान दिलवाऊंगा स्केमाटिक तो में आपको 5G तक अपडेट करोंगा वह आप भूल जा कि वह मैं आपको कैसा पढ़ाओंगा बडब मैं आपको हैंड इसके लड़ीट करूंगा आप देखो मैंने भी परक्रग्माफिक्स कोला है और परक्रग्माफिक्स में सबसे बड़ी और अच्छी बात बहुत से लोगों को नहीं पता है बहुत सारे फायदा भी नहीं पता है रख में बहुत जली एक प्रमाफिस पे वीड़ो बनाने वाला हूं इंडिया का नंबर ए पहला विडियो जो कि देवतना गौाल बनाएगा और वह आपको एक दो दिन के इंदर मिलने हवाला है आप देखो तो यह आपका पी-एम है इस पी-एम के अंदर आपका यह जो पैड है यह पैड आपका 77 नमबर का है अभी कैसे बता चलेगा आप आप यहां पर component map क्लिक करेंगे तो आपको यहां पर बता चलेगा कि यहां पर 77 नंबर है अब हम इसको चेक कर लेते हैं मतलब यहां से एक, दो, तीन, चार, पांच, छे और तीसरा अब हम इसको चेक कर लेते हैं कि हमारे को वहां पर 1.8 voltage आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं यह वाला तो आप नोटिस कीजिए यहां पर आपको 1.8 voltage मिल रहा है देगे अगर यह 1.8 आपके आपके पावर आइसी को मिल रहा है तो इसका मतलब यह समझे कि आपका जो आपका जो PMI है वो बिल्कुल ओके है बट अब हम इसको DSO से चेक करेंगे चलिए DSO से भी चेक करवाया देता हूँ और अगर आपको DSO सीखना है सिर्फ DSO तो आप मेरा DSO का course purchase कीजिए जो बहुत ही कम rate पे है सारे तीन लगबग 4000 के अंदर ही मैंने देखे रखा हुआ है और क्योंकि उसके अंदर मैंने complete चीजे डाली है DSO और आपने दो-दो DSO को आप उसमें सीख सकते है अपडेट भी आप हो सकते है एक साथ हमने DSO को set कर दिया है पूरी तरीके से बस हमको touch करना है तो आप जैसे की देख रहे हैं अब जिनको नहीं पता तो उनको मैं क्या बता हूं इसलिए पता लगने के लिए आपको यह पता लगना जोरी है और कहते है यह सारे चीज़ें सीखनी पड़ती है आप देखो तो यहां पर जो voltage है maximum 1.9 और यहां पर यह on हुआ है बराबर अभी हमने इसको जूम नहीं किया क्योंकि यह जूम होने पर हमें सीधा चलाए और इसका कोई भी एड्रॉप हमें यह बताएगा कि इसके अंदर कोई ड्रॉप हो रहा है कि नहीं ऐसा नहीं है कि डियेसो नहीं चाहिए ऐसा है कि डियेसो चाहिए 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 चलो कैसा लगाए वीडियो बताएगा ज़रूर आजी 1.8 आपका PMI का चेक कर लो तो आपका PMI कभी नहीं फेल होगा आपका सेट ओन होगा बड़ आपको समझना यह होगा कि आपको सीप्यू लगाने में भी आपको उतना ही मज़ा आना चाहिए जितना ही स्केमाटिक सीखने में तो ही आपकी सैट बना पाएंगे अगर आप किसी ए नहीं राय देना चाहूंगा कि जब आप मुझसे मिलेंगे तब मैं आपको बहुत अच्छे से गाइड करूंगा कि आपको सही तरीके से कैसे काम करना चाहिए यह वीडियो कैसा लगे मुझे बताएगा ज़रूर वीडियो शॉट बनाना था पर लंबा हो गया पर आई हैं। थो कूरे इंडिया वर के जो मेरे आईफों का को लेकर बेठक हुए है जो पाकिस्तान में यह नहُने मेरे से बहुत से आईफोन की शुल लिए प्रचयस किया है यूकर के यू अजिस जानते हैं और उनको बहुत जादा उनको इससे बैन फिट भी मिला है और उन बैन पर देखेंट नहीं बना पारे हैं और आपको उसके 80,000 एक लाग वाला कोस करने से पहले आपको बहुत सारी चीरे जाननी है कि हम 80,000 वाला कोस करने चलो कल को जाएंगे भी तो हमारे पास हजारों सवाल होने चाहिए यह नहीं कि हम जीरो होकर देखें तो आप जबूर मेरा यह कोस पर्चेस करना क्योंकि हो सकता है कि वह 80,000 वाला कोस करने की जरूवत ही ना पड़े क्योंकि उसमें मैं दिया है DOSO से पूरे चार्ट सिगनल की जानकारी, BBPMU की रिकॉर्मेंट, BB CPU की रिकॉर्मेंट, ब्लॉक डाइग्राम, 15 प्रो तक RFFV कैसे स्कैन करना है, कब स्कैन करना है, कब हमें PFO पर जाना है, कब हमें PMI चेक करनी है, हमें अपने प्रोम चेंज कर दिया, तो कैसे हम बताएं कि हमारा प्रोम सही है कि नहीं, सारी चीजे मैं आपको बताने वाला हूँ,